Hello everyone, welcome back to my channel. तो मैं हूँ बालाजी और आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले 13 मई के दिन मार्केट किस साइड मोमेंटम कर सकता है। तो चलो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम देख लेंगे ग्लोबल मार्केट। तो ग्लोबल मार्केट देखने का कोई ज़रूरत तो नहीं है, लेकिन ग्लोबल मार्केट देखना पड़ता है क्योंकि बैंक निफ्टी को और निफ्टी को गैप ऊपर गैप डाउन कराने में मदद करता है, तो ग्लोबल मार्केट देखना पड़ता है। तो ग्लोबल मार्केट के अकॉर्डिंग पूरा ग्लोबल मार्केट बुलिश है, लेकिन हमारा मार्केट जैसे इलेक्शन के वजह से मार्केट हमारा एक तरफा मूव कर रहा है, यानी बहुत वैलेटाइल है और ग्लोबल मार्केट बुलिश है, तो उतना ज़्यादा इम्पैक्ट नहीं पड़ रहा है ग्लोबल मार्केट का हमारे मार्केट के ऊपर। लेकिन गैप ऊपर गैप डाउन के लिए देखना पड़ेगा। तो गिफ्ट निफ्टी देखेंगे तो गिफ्ट निफ्टी में देख सकते हो तो डबल टॉप पैटर्न बनाते हुए दिख रहा है गिफ्ट निफ्टी 1 our के टाइम फ्रेम में। तो हमारा क्रूशियल लेवल पे खड़ा है गिफ्ट निफ्टी 22,000 का। तो ये लेवल ब्रेक करके नीचे निकलता है तो सपोर्ट लेवल है 21,600 का। तो नीचे दो सपोर्ट लेवल है, तो ये क्रूशियल लेवल पे ठहरा है और हमारा सबसे स्ट्रांग सपोर्ट लेवल है। अगर ये लेवल भी ब्रेक करता है 22,000 का तो 21,850 का लेवल सबसे क्रूशियल लेवल है। तो यहाँ से बाउंस बैक भी हो सकता है गिफ्ट निफ्टी। तो गिफ्ट निफ्टी के अकॉर्डिंग हमारा मार्केट बेरिश है। तो आप मार्केट एक अच्छे से लेवल पे आके ठहरा है, काफ़ी इंपॉर्टेंट लेवल पे है। तो बैंक निफ्टी का 1 डे का टाइम फ्रेम ओपन किया हूँ मैं, तो यहाँ एक 15 EMA भी था कल के दिन और ये कैंडल को ब्रेक कर दिया है। तो 15 EMA से एक ग्रीन कैंडल आने की चांसेस थे, लेकिन यहाँ सस्टेन नहीं हो पाई ग्रीन कैंडल और वे भी रेड कैंडल बनी है। तो एक नीचे से ट्रेंड लाइन आ रही है, तो आपको दिख रहा होगा 1 2 3 4, 4 बार टच किया तो ये पांचवी बार है इस ट्रेंड लाइन को टच करने के लिए आ गई है। तो इस लाइन को टच किए, अगर यहाँ एक कल के दिन अगर ग्रीन कैंडल आती है, कल के दिन यानी 13 मई के दिन अगर यहाँ ग्रीन कैंडल आती है अच्छी सी स्ट्रांग वाली, जैसे फुल बॉडी यानी ज़्यादा वीक नहीं होनी चाहिए, जैसे ऊपर से अगर ऐसी वीक होगी तो ऐसी कैंडल अवॉइड कर सकते हो आप, ऐसी वीक नहीं होनी चाहिए, थोड़ी बड़ी कैंडल स्टिक ऐसी अगर ऐसी भी रहेगी, नीचे से वीक होगी तो भी चलेगा, लेकिन ऊपर से वीक नहीं होनी चाहिए। अगर 1 डे की टाइम फ्रेम में इधर एक ग्रीन कैंडल क्लोज होती है और उसका हाई आकर ब्रेक करती है अगले दिन, तो यहाँ से बाइंग के लिए आप प्लान करना। तो मंडे के दिन ज़्यादा मार्केट वॉलेटाइल हो सकता है क्योंकि हमारा क्रूशियल लेवल आ चुका है। तो यहाँ से सपोर्ट लेवल दिख रहा है मुझे, ये एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल है 47,500 का भी और ट्रेंड लाइन भी है, तो ये काफ़ी स्ट्रॉन्ग लेवल है। तो यहाँ से बाउंस बैक करने के काफ़ी चांसेस है मार्केट को। तो अगर ये ट्रेंड लाइन को रिस्पेक्ट करते हैं मार्केट तो यहाँ से ही एक ग्रीन कैंडल बन सकती है वन डे के टाइम फ्रेम में। यहाँ बुलिश हूँ मैं, तो बुलिश होने का रीज़न है कि हमारा ट्रेंड लाइन भी है, एक साइकोलॉजिकल लेवल भी है, तो यहाँ से एक ग्रीन कैंडल आने की चांसेस है क्योंकि प्रॉफिट बुकिंग हो सकती है। तो एक साइकोलॉजिकल लेवल है और इम्पोर्टेंट लेवल है इसीलिए। तो काफ़ी सारे लोगों को ये डाउट आया होगा कि इतना मार्केट गिर रहा है लेकिन ये बुलिश मार्केट यहाँ से ऊपर जाएगा ऐसा क्यों बोल रहा है। तो कभी भी एक बात सोचना कि सारे जो रिटेलर बोल रहे हैं यहाँ से गिरेगा यहाँ से गिरेगा, तो कभी भी एक सोचना है कि जो रिटेलर रहते हैं उनके खिलाफ रहते हैं बड़े प्लेयर। तो आप जब तक बड़े प्लेयर के साथ रहेंगे तभी आप प्रॉफिट ज़्यादा कर पाओगे। तो बड़े प्लेयर की तरह सोचो, रिटेलर की तरह मत सोचो। काफ़ी सारे रिटेलर बोल रहे हो कि इतना गिरा है तो और भी गिर सकता है, तो गिर सकता है, ऐसा नहीं बोल रहा हूँ कि यहाँ से डायरेक्ट यहाँ तक जाएगा। तो यहाँ एक मुझे लेवल दिख रहा है और यहाँ एक सेंटीमेंट दिख रहा है कि यहाँ से बाउंस बैक करेगा, क्योंकि पहले भी मार्केट यहाँ से बाउंस बैक किया था इस ट्रेंड लाइन को रिस्पेक्ट करते। तो यहाँ एक ग्रीन कैंडल बनेगी स्ट्रांग वाली वन डे के टाइम फ्रेम, और उसका हाई अगर ब्रेक होता है तो आप पोजिशनली बैठ सकते हो। जैसे मैं एक आपको दिखा देता हूँ, यहाँ अगर एक ग्रीन कैंडल बनती है तो उस ग्रीन कैंडल का लो का SL रख के बड़े टारगेट, यानी हमारा जो 50,000 का लेवल है इस टारगेट के तक आप प्लान कर सकते हो। और यहाँ से बाउंस बैक हो भी सकता है, काफ़ी ज़्यादा चांसेस है, क्योंकि न्यूज़ बेस चल रहा है मार्केट, तो प्रॉफिट बुकिंग भी आ सकती है यहाँ से, क्योंकि इतना ज़्यादा फॉल किया है। तो यहाँ जो कोई एंट्री लिया होगा, मैं 2 मई के वीडियो में बताया था एनालिसिस वीडियो में कि ये इन्वर्टर हैमर बोला है और इसका लो ब्रेक करके ये कैंडल क्लोज होती है तो डाउन के लिए प्लान कर सकते हो, SL यहाँ रहेगा। तो जो कोई वो वीडियो देखा होगा उसको पता होगा। तो यहाँ से भी सेलिंग का सेंटिमेंट बताया था और टारगेट यही बताया था। तो यहाँ टारगेट हमारा हिट हो चुका है वो, और यहाँ से बाउंस बैक करेगा। तो यहाँ एक ग्रीन कैंडल होनी चाहिए। तो कल के दिन आपको ये ध्यान में रखना है कि मार्केट दोनों तरफ मूव कर सकता है, जैसे ऐसी दोजी कैंडलस्टिक बना सकता है। तो आपको एक ध्यान में देना है, बैंक निफ्टी में ऐसी दोजी कैंडलस्टिक बना सकता है कल के दिन मार्केट, तो दोनों साइड मिल सकता है मोमेंटम। तो आपको एक ध्यान देना है कि कौन सा भी EMA लगा लो, 15, 20, 9, 50, कौन सा भी EMA लगा लो, और टाइम फ्रेम 3 मिनट, 5 मिनट, 1 मिनट, कौन सा भी टाइम फ्रेम लगा लो। उस टाइम फ्रेम में जब तक EMA के ऊपर रहेगा तब तक कॉल के लिए प्लान करना, आप ऊपर के लिए प्लान करना, EMA के ऊपर रहेगा तब तक, जब तक EMA के नीचे रहेगा तब तक पुट के लिए प्लान करना। सिंपल मेथड में बता रहा हूँ, काफ़ी कंफ्यूज नहीं होना है। यहाँ एक वैलेटाइल कैंडल होने वाली है तो प्रॉपर SL लगा के आप ट्रेड लेना। और इंडिया भी काफ़ी ज़्यादा हाई है, यानी लगभग 19 को चला गया है इंडिया एक, तो अगले कुछ दिनों तक 25 तक जा सकता है। तो काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम बढ़ चुके हैं। तो यहाँ से बाउंस बैक होने के काफ़ी चांसेस है। अगर एक ग्रीन कार्ड बन के उसका हाई ब्रेक होता है तो आप 30-40 रुपये वाले प्रीमियम कॉल के बाय करके बैठ सकते हो अगले दो एक्सपायरी के लिए, अगले एक्सपायरी के, यानी जो एक करंट एक्सपायरी चल रही है उसके अगली एक्सपायरी के प्रीमियम लेके बैठ सकते हो यहाँ के टारगेट के लिए। तो आपको 20-30 वाले प्रीमियम मार्केट में ज़्यादा वैलिडिटी होने से और इंडिया काफ़ी ज़्यादा बढ़ने से आपको काफ़ी अच्छा मोमेंटम मिलता है। और 20-30 रुपये के प्रीमियम लगभग 100-150 भी जाएंगे तो आपको काफ़ी अच्छा रिटर्न मिल जाएगा। तो जब तक ग्रीन कार्ड नहीं बनेंगे तब तक हम श्योर नहीं है कि यहाँ से बाउंस बैक हो सकता है। अगर ये भी लेवल ब्रेक करेगा तो अपना सबसे क्रूशियल सपोर्ट लेवल है ये लेवल है, तो ये लेवल है 46,500 का पकड़ सकते हो। तो ये भी एक क्रूशियल लेवल है। अगर ये लेवल से बाउंस बैक होना चाहिए क्योंकि यहाँ काफ़ी अच्छा मार्केट ने रिस्पेक्ट किया है इस लेवल को, तो यहाँ से भी बाउंस बैक होना चाहिए। अगर ये भी लेवल ब्रेक करता है तो हमारा 200 EMA आराम से मिल जाएगा, तो यहाँ तक भी प्लान कर सकते हो। लेकिन ये लेवल ब्रेक हो होने के बाद। तो यहाँ ट्रैप भी कर सकता है, ये ध्यान में रखना कि एक रेड कैंडल इसको ब्रेक कर दे और अगला एक कैंडल का हाई ब्रेक करके निकल जाए ऊपर, तो यहाँ ट्रैप भी कर सकता है नए जो पुट बाय करते हैं, पुट जो कॉल राइट कर रहे हैं उनको भी। तो यह ध्यान में रखना है, यहाँ से बाइंग आने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा है। तो ऐसी एक दोजी कैंडल बन सकती है या स्ट्रॉन्ग ग्रीन कैंडल भी बन सकती है, जैसे यहाँ एक कैंडल स्टिक बनी है। तो ज़्यादा ऊपर से वीक नहीं होनी चाहिए। तो आप सिंपल सा एक मेथड प्लान करना, मैं जैसे बताया था EMA के ऊपर रहेगा तब तक कॉल के लिए, EMA के नीचे रहेगा तब तक पुट के लिए, सिंपल सा यूज़ कर सकते हो। और SL proper लगा के रखना, क्योंकि मार्केट यहाँ कैंडलस्टिक ग्रीन बनाएगा रेड बनाएगा गारंटी नहीं है, तो वैलेटाइल रह सकता है। इंडाई भी काफ़ी ज़्यादा हाई है इलेक्शन के वजह से, तो यहाँ SL proper रख के ट्रेड करना। और बैक टू बैक अगर 3-4 SL hit हो रहे हैं आपको तो ट्रेड बंद करना है, क्योंकि क्या हो रहा है कि आजकल, तो मैं आपको यहाँ दिखा देता हूँ मैं। तो आजकल क्या हो रहा है कि मार्केट जैसे आज ये इंडेक्स का चार्ट है, तो इंडेक्स के चार्ट में अगर मार्केट यहाँ गया है तो प्रीमियम में क्या होता है कि जाता है, इससे ऊपर जाता है, सही है, लेकिन प्रीमियम इंडेक्स का चार्ट अगर यहाँ प्रीमियम के आपके जो एंट्री के नज़दीक भी रहेगा तो हमारा SL Hunt हो जाएगा, क्योंकि इंडेक्स का चार्ट अगर ज़्यादा मूव नहीं कर रहा है लेकिन प्रीमियम में SL hunting काफ़ी ज़्यादा बढ़ रही है। तो आप ये ध्यान में रखना कि मार्केट में तो SL थोड़े बड़े बैठ रहे हैं, तो ज़्यादा अपना स्ट्रिक SL मत रखना, क्योंकि थोड़ा सा ढीला छोड़ना है SL को, यानी 10 पॉइंट का SL बैठ रहा है मुझे स्ट्रिक SL, तो उसमें 13 पॉइंट 14 15 पॉइंट तक आप ढीला छोड़ सकते हो, क्योंकि आपका जो इंडेक्स का जो बिहेवियर चल रहा है, इंडेक्स का बिहेवियर सही है, लेकिन जो अपना प्रीमियम है उसमें स्पाइक ज़्यादा होने से जो अपना SL Hunt ज़्यादा कर रहा है मार्केट। तो काफ़ी 2-3 दिनों से मेरे को ये साथ ये प्रॉब्लम हो रही है, तो मैं SL थोड़ा ढीले छोड़ रहा हूँ, क्योंकि थोड़ा सा स्पाइक अगर डाउन में आएगा तो हमारा SL ना हिट हो जाए, तो थोड़ा सा SL बढ़ा देना पड़ रहा है आजकल। तो ज़्यादा कम से कम ट्रेड लेना, कम से कम कैपिटल में और कम से कम क्वांटिटी रख के, और SL थोड़ा ढीला रख के ट्रेड लेना, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा SL hunting हो रही है मार्केट में। तो मैं बैंक निफ्टी में बता चुका हूँ कैसे ट्रेड कर सकते हैं। ग्रीन कैंडल आने की चांसेस है, और अगर कैंडल आएगी ग्रीन तो यहाँ से अच्छा सा बाइंग के लिए मोमेंटम आ सकता है डे हाई ब्रेक होने के बाद। और थोड़े सी वॉलेटाइल कैंडलस्टिक रहेगी तो प्रॉपर SL लगा के ट्रेड करना, और EMA के ऊपर रहेगा तब तक कॉल के लिए, EMA के नीचे रहेगा तब तक पुट के लिए। और गैप अप और गैप डाउन का कोई रिस्पेक्ट तो नहीं कर रहा है मार्केट, तो गैप अप होते ही आप कॉल के लिए मत प्लान करना, फुल बैक आने के बाद प्लान कर सकते हो। और गैप डाउन होते ही पुट के लिए मत प्लान करना, थोड़ा सा फुल बैक आने के बाद प्लान कर सकते हो। थोड़ा सा मार्केट को कूल आपको होने देना, सुबह सुबह एक 9:30 के बाद आप ट्रेड को प्लान कर लेना। तो मैं निफ्टी 50 का एनालिसिस कर लेता हूँ।
तो निफ्टी 50 के अकॉर्डिंग वन डे का टाइम फ्रेम लगाया हूँ मैं। कम टाइम फ्रेम में क्यों मैं एनालिसिस नहीं कर रहा हूँ, इसका रीज़न है कि कम टाइम फ्रेम में एनालिसिस करने का कोई लॉजिक नहीं है, क्योंकि वन डे के टाइम फ्रेम में यहाँ एक अच्छा सा क्रूशियल लेवल बना चुका है, इसीलिए वन डे के टाइम फ्रेम के अकॉर्डिंग मैं एनालिसिस कर रहा हूँ। क्योंकि आपको भी पता है कि EMA के जब तक ऊपर रहेगा तब तक कॉल के लिए सेटअप आप अच्छे खासे मिलते हैं हमें और अच्छा खासा मोमेंटम मिलता है। हर कोई ये बताता है कि यहाँ से ऊपर रहेगा तो कॉल के लिए, यहाँ से नीचे रहेगा पुट के लिए। तो वैसा अगर होता रहा तो हर कोई पैसा बना लेता था, लेकिन मैं ऐसा नहीं बताता हूँ। मैं ओनली आपको एनालिसिस करके बताता हूँ कि क्रूशियल लेवल, इंपॉर्टेंट लेवल कौन सा है, मार्केट का सेंटिमेंट क्या है और क्या हो सकता है। तो यहाँ से बाइंग कर सकते हो, यहाँ से सेलिंग कर सकते हो, नहीं बताता हूँ मैं। सिंपल सा है, मैं अगर आपको कंफ्यूज होता है कहाँ बाइंग कहाँ सेलिंग करना है, तो जब तक EMA के ऊपर रहेगा तब तक कॉल के लिए, EMA के नीचे रहेगा पुट के लिए। मैं बार बार वीडियो में कहता हूँ, बार बार ज़्यादा जोर क्यों देता है इस टॉपिक पर, क्योंकि EMA के ऊपर ज़्यादा बार रहता है। तो आपको भी देख लेना, 15-20 EMA लगा लेना। EMA के जितना देर ऊपर रहेगा उतना देर आपको कॉलिंग के लिए मोमेंटम काफ़ी अच्छे मिलते हैं। जैसे EMA के पास आने के बाद ग्रीन कैंडल बनने के बाद अच्छा सा मोमेंटम मिलने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा बढ़ सकते हैं और आपको एसएल लगाने के लिए भी जगह रहती है और आपका सेंटीमेंट सेटअप सही से ट्रेंड को फॉलो करते हो। जैसे डाउन ट्रेंड में मार्केट चल रहा है तो पुट के लिए बड़े टारगेट मिलते हैं, कॉल के लिए छोटे टारगेट मिलते हैं। तो आपको समझना चाहिए कि कहाँ से बाय करूँ, कहाँ से सेल करूँ। ये मत सोचा करो कि कोई भी यही बताएगा तो इसके पीछे मत भागो। तो आप खुद का खुद डिसिप्लिन से सेटअप ढूंढो, सेटअप पर आप प्रॉपर वर्क करो, proper SL, proper risk management, proper trade management करोगे तो आपको काफ़ी अच्छा रिजल्ट मिलेगा। तो मैं आपको सिंपल से ट्रिक बता चुका हूँ कि मार्केट का सेंटिमेंट कुछ भी हो, जब तक EMA के ऊपर रहेगा तब तक कॉल के लिए, EMA के नीचे रहेगा पुट के लिए। और मार्केट का जो ट्रेंड है उसके साथ आप अगर ज़्यादा चलोगे तो आपको मल्टीपल बार आपको प्रॉफिट मिलेगा, क्योंकि बड़े टारगेट भी मिलेंगे तो ट्रेंड के साइड ही मिलेंगे, ट्रेंड के अपोजिट कभी कभार मिलता है बड़ा टारगेट, जैसे रिवर्सल आता है। तो कल के दिन रिवर्सल आने के चांसेस है बैंक निफ्टी में। तो निफ्टी में एक ग्रीन कैंडल बना चुका है यहाँ। अगर निफ्टी में इसका हाई अगर ब्रेक करके सस्टेन होता है, ओवरनाइट में नहीं बोल रहा हूँ मैं, इंट्राडे में हाई ब्रेक करके सस्टेन होना चाहिए मार्केट, तभी आप कॉल के लिए प्लान कर सकते हो और SL रख सकते हो। 21,000 22,000 का SL रख के आप प्लान करना आराम से, और 21,950 का SL लगा के प्लान कर सकते हो। जैसे बैंक निफ्टी में बताया था वैसा ही समझ लेना, तो डबल डबल मैं एनालिसिस नहीं करूँगा। तो एक ग्रीन कैंडल तो बनी है, अगर इसका हाई ब्रेक कब होता है इंट्राडे में तभी कॉल के लिए प्लान करना, टारगेट आराम से डबल टॉप का मिल जाएगा, यानी 22,700 का जो पोजिशनली बैठते हो स्विंग ट्रेडिंग के लिए बता रहा हूँ। तो अगले हफ्ते की एक्सपायरी चूज करके आप 20-30 वाला प्रीमियम बाय कर सकते हो, तो ज़्यादा डीके नहीं लगेगा क्योंकि इंडिया एक काफ़ी हाई है और इंडिया एक बढ़ती जैसी जैसी है उतना प्रीमियम महंगा होता है, तो डीके काफ़ी कम लगेगा और आपके साइड अगर मोमेंटम आएगा तो काफ़ी अच्छा आपको प्रॉफिट हो सकता है। तो आपको समझना चाहिए कि यहाँ से बाइंग साइड जाने के चांसेस बढ़ गए हैं। तो एक सपोर्ट लेवल है, एक ट्रेंड लाइन भी आ रही है। अगर ये बाई चांस लेवल ब्रेक होता है तो हमारे लिए नीचे बहुत ज़्यादा स्पेस बचा है। ये लेवल ब्रेक होने का 21,750 का ये भी लेवल ब्रेक होगा तो काफ़ी अच्छा डाउन के लिए तेज़ी से मोमेंटम आने के चांसेस है। तो मैं समझ बता चुका हूँ कि कैसे प्लान करना है 13 मई के दिन। तो मार्केट काफ़ी वैलेटाइल है, तो न्यूज़ बेस पर ध्यान रखना, जो कोई न्यूज़ आती है नेगेटिव पॉजिटिव उस पर भी ध्यान रखना, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा मार्केट न्यूज़ बेस भी चलेगा। जैसे बीजेपी के खिलाफ अगर न्यूज़ आएगी तो ज़रा नेगेटिविटी ज़्यादा रहेगी, बीजेपी के साइड न्यूज़ आएगी तो पॉजिटिविटी ज़्यादा रहेगी। तो फोर्थ फेज़ का इलेक्शन होना बाकी है। अगर फोर्थ फेज़ का इलेक्शन होने के बाद आपको सही से सेंटिमेंट पता चल जाएगा कि बीजेपी हारेगी तो मार्केट नीचे जाएगा, बीजेपी जीतेगी तो मार्केट ऊपर जाएगा। सिंपल मेथड में बता चुका हूँ। और ट्रेड कैसे लेना है, ईएमए के ऊपर रहेगा कॉल के लिए, ईएमए के नीचे रहेगा पुट के लिए। और वनडे के टाइम फ्रेम में बैंक निफ्टी के अंदर क्लोज होती है स्ट्रांग वाली, और उसका हाई अगर ब्रेक होता है तो पुट के लिए कम प्लान करना, क्योंकि वहाँ से काफ़ी अच्छा मोमेंटम आपके लिए आ सकता है। तो आपको समझ में आया होगा। तो ये सारे लेवल हमारे टेलीग्राम चैनल पे मैं अपडेट कर देता हूँ डेली का डेली। तो ये तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है टेलीग्राम चैनल पे, उस पर ज्वाइन हो जाना। ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना, क्योंकि ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो इस चैनल पर डेली आते रहते हैं। तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो thank you for watching.